हेलो स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो या फिर आप सभी स्टूडेंट की कोई भी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अगर आप लोगों को आपके एफर्ट से नहीं पता चलता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram group का लिंक और साथ साथ पर्सनल WhatsApp नंबर भी डला है, जहां आप सभी स्टूडेंट अपनी सारी प्रॉब्लम, या वो आपके एडमिशन से रिलेटेड हो, आपके एंट्रेंस से रिलेटेड हो, आपके काउंसलिंग से रिलेटेड हो, आपके सीट अलॉटमेंट लेटर से रिलेटेड हो, या कोई और भी प्रॉब्लम आप सभी स्टूडेंट तक आती है, तो आप सभी स्टूडेंट से मेरा पर्सनली रिक्वेस्ट है आप मेरे से शेयर करें और उससे रिलेटेड जो भी जेन्युइन सोल्यूशन होगा जैसा अभी तक मैं रखता आया हूँ आगे भी आप सभी स्टूडेंट तक पहुँचाने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगा। और अभी की जो वीडियो है, जिन भी स्टूडेंट को अगर आपके मन में है जो सर मुझे हरियाणा के जो भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है जहाँ से अगर आपको बीटेक करना है या बी फार्मेसी करना है, तो आप सभी स्टूडेंट से रिलेटेड मैंने वीडियो लाया है। तो सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को कम्प्लीटली देखें और साथ साथ आने वाले हर अपडेट के लिए, जैसे सर काउंसलिंग कैसे अप्लाई करना है, आपका सीट अलॉटमेंट लेटर कैसे डाउनलोड करना है, कैसे क्या करना है, सारे अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पहले तो मैं आपको ये बता दूं, जो जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज हरियाणा के अंदर है, मैंने कई स्टूडेंट के कई सारे कमेंट भी देखे और साथ साथ मेरे पास व्हाट्सअप मैसेज भी आते हैं। मैं आपको हर वीडियो में कहता हूं, जो अगर आपको हरियाणा के अंदर किसी भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, या वो आपका डी क्रस्ट मुरथल हो, वाई एम सी ए फरीदाबाद हो, M D U, U I T हो, के यू के हो, तो आप लोग उनके वेबसाइट पे जाके फॉर्म अप्लाई मत करिए। मैं हमेशा आपको कह रहा हूँ, जिन भी स्टूडेंट को बीटेक करना है या बी फार्मेसी करना है, तो बीटेक और बी फार्मेसी और पॉलिटेक्निक का एडमिशन का जो सारा जिम्मा जो है वो Haryana state technical education society को दिया गया है। It means क्या है, फॉर्म अप्लाई होगा हरियाणा स्टेट टेक्निकल एजुकेशन की सोसाइटी के वेबसाइट पे, काउंसलिंग होगा एच एस टी एस के ही वेबसाइट पे, हरियाणा स्टेट टेक्निकल एजुकेशन के ही, सीट अलॉटमेंट लेटर भी एच एस टी एस के ही वेबसाइट से आप डाउनलोड करोगे। बट ये है जो जैसे आपके पास सीट अलॉटमेंट लेटर आ जाता है, उसके बाद जो आपने फर्स्ट सेकंड प्रेफरेंस में जो कॉलेज भरा है वहाँ जाके फिर आप एडमिशन लीजिएगा। कई सारे हमारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको डी क्रस्ट मुरथल में एडमिशन लेना है, तो मैंने देखा है मैसेज कर रहे हैं सर डी क्रस्ट मुरथल में जो फॉर्म है उस पर हम क्लिक कर रहे हैं तो वहाँ पे बीटेक का ऑप्शन ही नहीं आ रहा। अरे साहब, कभी ऑप्शन नहीं आएगा, इस बात की के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। आप लोग Haryana state technical education society का जो वेबसाइट है, जिस पे आज मैं आपको बता देता हूँ, ऐसे समझिए जो 6 जून तक आप लोगों के दो फॉर्म आ गए, एक तो पॉलिटेक्निक वालों का फॉर्म चल ही रहा है और साथ साथ जो स्टूडेंट फोर इयर्स बीटेक करना चाहते हैं, मतलब मान लो अगर आपको ट्वेल्थ के बाद बीटेक में एडमिशन लेना है तो आप सबसे रिलेटेड भी फॉर्म आ गया है। लेकिन जो बी फार्मेसी का जो फॉर्म है, जिन भी स्टूडेंट को ट्वेल्थ के बाद बी फार्मेसी करना है, आपका जो फॉर्म है वो 10 जून से पहले आएगा। इस बात का जो है मुझे जो बात हुई मैं उसके अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ। और हरियाणा लीट का जो फॉर्म है, जैसे मान लीजिए जिन बच्चों को पॉलिटेक्निक के बाद बीटेक करना है या पॉलिटेक्निक के बाद जिन स्टूडेंट को बी फार्मेसी करना है, तो आपका जो फॉर्म है वो लास्ट जून तक आएगा। तो इसलिए आप लोग कतई मत घबराइए, जो भी अपडेट होगा मैं सब स्टूडेंट तक रखने की कोशिश करूंगा। तो पहले जो आपके जो अक्सर क्वेश्चन आए जैसे कि सर एडमिशन प्रोसेस क्या है। देखिए बाबू, एडमिशन प्रोसेस के लिए आप H S T E S के वेबसाइट पे जाइए, Haryana state Haryana state technical education society के वेबसाइट पे आप लोग जाके और कंप्लीट जो है आप लोग पहले फॉर्म का रजिस्ट्रेशन करिए। रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपका वेरिफिकेशन होगा, वेरिफिकेशन के बाद आपका रैंक कार्ड आएगा, रैंक कार्ड आने के बाद काउंसलिंग अप्लाई करिएगा और काउंसलिंग अप्लाई करने के बाद आपका सीट अलॉटमेंट लेटर आएगा और इन सबके फिक्स डेट दे रखे हैं। अब बात की जाए जो सर फॉर्म अप्लाई डेट क्या है, तो मैं आपको बता दूं, सभी बच्चे ध्यान दीजिएगा, जिन भी स्टूडेंट को फोर ईयर बीटेक करना है, मतलब मेरा कहना ये है अगर आप ट्वेल्थ के बाद बीटेक करना चाहते हो तो आप सभी स्टूडेंट का जो फॉर्म है वो आ गया है। और ऐसे मानिए आप 15 जून से पहले अपना जो फॉर्म है वो फिलअप कर लीजिएगा, लास्ट डेट का वेट बिना किए 15 जून से पहले आप अपना फॉर्म अप्लाई कर लो। जो स्टूडेंट हमारे बी फार्मेसी करना चाहते हैं आफ्टर ट्वेल्थ, ठीक है बाबू, तो आपका जो फॉर्म है, फॉर्म आने वाला है, कमिंग सून है, और वो आपको 10 जून तक आएगा। और फॉर्म ऐसे समझिए लास्ट जून तक आप लोग अप्लाई करिएगा, इस बात की मेरी गारंटी रही। अब रही बात सर बीटेक फोर ईयर में अगर एडमिशन लेना है तो उसकी क्या एलिजिबिलिटी है, तो मैंने आपको बताया पहले तो आपका ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए और सेकंड आपके पास क्या होना चाहिए, सर ने बताया जेईई रैंक कार्ड होना चाहिए। ये बात अगर ये दोनों है तो आप फोर्थ ईयर बीटेक के लिए एलिजिबल हो। अब बात की जाए sir B pharmacy admission process, देखो बेटा जिन भी बच्चों को फोर्थ ईयर बी फार्मेसी करना है मतलब आफ्टर ट्वेल्थ, तो आपके लिए पहले तो आप रजिस्ट्रेशन करिएगा, रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपका वेरिफिकेशन होगा, वेरिफिकेशन के बाद थर्ड प्रोसेस आपका एडमिट कार्ड आएगा, एडमिट कार्ड आने के बाद आप लोग क्या दीजिएगा, एंट्रेंस दीजिएगा, और एंट्रेंस के बाद आपका मार्क्स आएगा और फिर आप अपना काउंसलिंग अप्लाई करिएगा और फिर जाके आपको कॉलेज प्रोवाइड किया जाएगा। मतलब जिन भी स्टूडेंट को हरियाणा की किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आपको बी फार्मेसी में एडमिशन लेना है तो आपको एंट्रेंस देना होगा। मैं बता रहा हूँ ट्वेल्थ के बाद अगर पॉलिटेक्निक करके करते हो टू ईयर्स तो फिर आपको किसी भी तरह का कोई एंट्रेंस नहीं है। अब बात की जाए सर बी फार्मेसी एडमिशन का एंट्रेंस क्या है, एंट्रेंस की बात की जाए तो अगर मान लो आपका 10 जून से फॉर्म आता है तो ऐसे समझिए ये आपको 5 से 7 जुलाई तक आपके पेपर कंडक्ट करवा लेंगे। सिर्फ आपके पास लास्ट जून मतलब एक मंथ का टाइम है आज से आपके एंट्रेंस को लेके। और रही बात सर एंट्रेंस का क्या सिलेबस है, तो ट्वेल्थ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ का ही कंप्लीट सिलेबस होता है, जिसमें आपका फिजिक्स का रहेगा टोटल 30 क्वेश्चन, आपका बेटा केमिस्ट्री का रहेगा टोटल 30 क्वेश्चन। अगर आपने बायो से ट्वेल्थ कर रखा है तो आपका बोटनी का क्वेश्चन होगा 15 और आपका जियोलॉजी का क्वेश्चन होगा 15। अगर आपने मैथ स्ट्रीम से ट्वेल्थ कर रखा है तो आपके लिए फिजिक्स का टोटल क्वेश्चन होगा, सर ने बताया तीस, तीस क्वेश्चन फिजिक्स।
आपके सेकंड क्या है, केमिस्ट्री के टोटल आपके 30 क्वेश्चन और 30 क्वेश्चन आपके मैथ के, तो टोटल क्वेश्चन आपके 90 रहते हैं। तो देख लेना, अगर आपका ट्वेल्थ में सिर्फ मैथ है तो 30 क्वेश्चन फिजिक्स, 30 क्वेश्चन केमिस्ट्री, 30 क्वेश्चन मैथ। अगर आपके पास ट्वेल्थ में बायो है तो 30 क्वेश्चन फिजिक्स, 30 क्वेश्चन केमिस्ट्री, 15 क्वेश्चन बोटनी, 15 क्वेश्चन जियोलॉजी। और ये सारा अगर आप जैसे सबसे पहले आप लोग क्या करना, ये सब अपडेट तो मैंने आपको दे दिया। पहले आप एच एस टी एस के वेबसाइट पे जाइएगा जो अभी फॉर्म अप्लाई करने के लिए, फिर आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन करिएगा या आपको कहीं भी एडमिशन लेना, M D U, K U K, D Krishna Murthal, Y M C A Faridabad, जहाँ भी। रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपका वेरिफिकेशन होगा। वेरिफिकेशन के बाद अगर आप बी फार्मेसी वाले स्टूडेंट हो, आपका एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड के बाद आपका एंट्रेंस, एंट्रेंस के बाद आपका काउंसलिंग, काउंसलिंग के बाद आपका जो जैसा है वो किया जाएगा। और टोटल आपके दो ऑनलाइन काउंसलिंग होते हैं, याद रखना, एक आपका फर्स्ट काउंसलिंग होगा और एक आपका सर ने बताया सेकंड काउंसलिंग होगा। तो ये आपके दो प्रोसेस है काउंसलिंग के। तो ये सारा अपडेट है, इसलिए मैं आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा जो अगर आप लोगों को हरियाणा के अंदर किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, या वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, टॉप की किसी भी यूनिवर्सिटी में, तो अगर आप लोग इस चैनल पे पहली बार जुड़े हो तो इस चैनल को स्पेशली सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाला हर अपडेट और बिल्कुल रियल अपडेट आपको टाइम से पहले मिलता रहे। तो चलो स्टूडेंट, मिलते हैं हम next video, next update, next pattern के साथ। जो भी अपडेट होगा मैं सभी स्टूडेंट तक रखने की कोशिश करूंगा। Bye all of you, I hope हमारे सारे स्टूडेंट ठीक होंगे।